हेलो स्टूडेंट्स, मैं Vinay Yadav, department of chemistry CLC Sikar. जैसा कि स्टूडेंट्स हम लोग डिस्कशन कर रहे थे JEE मेंस ईयर 2019 और 20 में आए हुए क्वेश्चंस पेपर्स का, जिसमें हमारा जो डिस्कशन चल रहा था Physical Chemistry का, Atomic Structure और Chemical Kinetics वाली यूनिट का, है ना। तो लास्ट पार्ट में हम लोगों ने डिस्कशन करा Atomic Structure का। आज का जो डिस्कशन होगा हमारा Chemical Kinetics से आए हुए क्वेश्चंस का। तो ईयर 2019 और 20 में करीब 22 पेपर्स में से हम देख सकते हैं बेटा कि 22 क्वेश्चन से ही Chemical Kinetics से पूछे गए हैं। तो हम मान सकते हैं Chemical Kinetics एक इंपॉर्टेंट यूनिट है जिसमें हम लोग हर पेपर में एक क्वेश्चन तो मिनिमम एक्सपेक्ट कर सकते हैं, है ना। तो <clears throat> चलिए आज का जो हमारा डिस्कशन है Chemical Kinetics का शुरू करते हैं। और लास्ट जो लेक्चर था हमारा 21 लेक्चर 21 क्वेश्चन नंबर तक, उसमें स्ट्रक्चर ऑफ एटम के क्वेश्चंस थे। क्वेश्चन नंबर 22 से हम लोग स्टार्ट करते हैं Chemical Kinetics से। क्लियर? सो Chemical Kinetics का क्वेश्चन पहला, या हम लोग बोलें हमारा जो डिस्कशन वाला पूरा यूनिट है उसका क्वेश्चन नंबर 22। ओके, तो चलिए शुरू करते हैं। तो जरा देखते हैं, the following results were obtained during the kinetic studies of the reaction 2A plus B gives something. ठीक है, आपको फिर आप लोगों को ये जो एक्सपेरिमेंटल डेटा दे रखा है वो लिखा हुआ है। ठीक है, the time in minutes required to consume half of A. Okay, अच्छा क्वेश्चन है बेटा, ए को आधा करने के लिए क्या समय लगेगा? ओके, ये क्वेश्चन पूछा जा रहा है आपसे। तो पहले तो हमें रेट लॉ पता होना चाहिए, है ना बेटा। ओके, तो जरा हम देखते हैं बेटा इस रिएक्शन के लिए twice of A plus B जो अपन लोगों को प्रोडक्ट्स बन रहे हैं, ठीक है, इसके लिए रेट लॉ क्या लिखेंगे हम लोग? Rate is equal to K into A की पावर x and B की पावर y। समझ लो बात को। Now the time required to consume half of A, ये क्वेश्चन है अपना। अगर हमें रेट लॉ पता चल जाए बेटा तो आगे की बात भी करी जाए। ओके, now जरा हम देखते हैं बेटा इस एक्सपेरिमेंटल ऑब्जर्वेशन को, है ना, कि भाई यहां पे आपको जो है रेट दे रखा है, ध्यान से देखो, ठीक है, और यहां पे R1 हो गया, ये R2 हो गया बेटा, ये R3, तीन अलग अलग ऑब्जर्वेशन है हमारे पास, ठीक है। अब एक ही कॉन्सेंट्रेशन को अगर हम कांस्टेंट रखते हैं, जरा ध्यान से ऑब्जर्व करो यहाँ पे, और इसको अपन लोग B को हम लोगों ने मॉडिफाई करके 0.20 से 0.25 रखा, तो R1 और R2 same है मतलब, ठीक है। R1 R2 same होने का मतलब क्या हुआ बेटा? R1 R2 same होने का सिंपल सा मतलब है कि यहाँ पे जो रिएक्शन का जो रेट होगा वो B से इंडिपेंडेंट है, आप B की कॉन्सेंट्रेशन चेंज कर रहे हो, स्टिल रेट आपका सेम है। तो इसका मतलब ये हुआ कि मैं ओरली करा रहा हूं, वैसे तो आप थ्योरेटिकली कर भी सकते हो बेटा, ठीक है। तो यहाँ पे R1 मतलब <clears throat> rate is independent of Concentration of independent of concentration of B, क्यों भाई? कॉन्सेंट्रेशन ऑफ बी, हाँ है ना, ठीक है। अगर रेट बी की कॉन्सेंट्रेशन से इंडिपेंडेंट है, इस बात का क्या मतलब बेटा कि y की वैल्यू क्या हो गई, जीरो, y की वैल्यू हो गई जीरो, ठीक है। ये अपन लोगों ने ऑब्जर्वेशन वन और ऑब्जर्वेशन टू करा, ठीक है, क्लियर। अब जरा ऑब्जर्वेशन टू और ऑब्जर्वेशन थ्री को देख लेते हैं बेटा, ठीक है ना। तो टू और थ्री ऑब्जर्वेशन से देखते हैं हम लोग, ठीक है। क्या भाई देखो, अगर अपन लोग बेटा R three by R two करें, ठीक है, तो यहां पे क्या हो जाएगा, A की power x upon A dash जो होगा, या इसको ए डैश बोल दो, ठीक है, ए थर्ड ऑब्जर्वेशन में उसकी पावर x और ये सेकंड ऑब्जर्वेशन में ए की कॉन्सेंट्रेशन उसकी पावर x, ठीक है बेटा, ऐसा लिख सकते हैं क्योंकि बी पे तो डिपेंड कर ही नहीं रहा है, ओके। हालांकि मैं इसको ओरली कर सकता हूं, लेकिन फिर भी अपन लोगों को एक मैथमेटिकल कैलकुलेशन करनी होती है, सब बच्चों को समझ नहीं आता ओरली, है ना। तो देखो यहाँ पे अगर हम लोग पॉइंट वन से पॉइंट टू कर रहे हैं बेटा, इसको डबल कर रहे हैं, ठीक है, तो रेट कितना हो रहा है, one point three eight into ten to point two, okay. तो यहाँ पे देखो one point three eight into ten to the power minus two और यहाँ पे आ रहा है आपका six point nine three into ten to the power minus three, है ना, ओके। अगर मैं देखूं बेटा इसको, तो यहाँ पे रफली मैं बोल सकता हूं कि ये टू आ रहा है, इसको कैलकुलेट करोगे तो ये अप्रोक्सीमेटली टू आ रहा है, ठीक है। अच्छा, तो ये टू आ रहा है और यहाँ पे क्या है भाई, कंसंट्रेशन को अगर हम देखें तो यहाँ पे बी की कॉन्सेंट्रेशन पे तो डिपेंड ही नहीं कर रहा है, ये तो हम लोगों को पहले और दूसरे ऑब्जर्वेशन से ही पता चल गया। तो यहाँ पे क्या हो रहा है, ए की कॉन्सेंट्रेशन आपने पॉइंट टू करी है और ये कितनी है, पॉइंट वन है, ठीक है, टू द पावर एक्स। तो यहां से क्या आ रहा है, टू की power x is equal to what, ये कितना आएगा बेटा, ये कैलकुलेट हो गए टू आ गया, एक्स की वैल्यू आ गई वन, ठीक है। अच्छा, मतलब ए के रिस्पेक्ट में जो रिएक्शन का रेट है वो क्या है बेटा, फर्स्ट ऑर्डर है, ठीक है। अब ए के रिस्पेक्ट में फर्स्ट ऑर्डर है तो रिएक्शन का जो रेट है बेटा ए के रिस्पेक्ट में फर्स्ट ऑर्डर है, ठीक है। और हमसे पूछा जा रहा है कि time required to consume half of A, half of A required के लिए क्या होगा बेटा, अपन लोगों को पता है ए के रिस्पेक्ट में अगर रिएक्शन फर्स्ट ऑर्डर है तो फर्स्ट ऑर्डर के लिए हाफ लाइफ का फॉर्मूला क्या होता है बेटा, zero point six nine three अपॉन के, ठीक है। अच्छा, अब के कैसे निकाला जाए बेटा? आपको टी हाफ पता करना है, सिर्फ के आइडेंटिफाई करना है। के जो होगा वो 0.693 अपॉन, यहां से हम लोग के क्या लिख सकते हैं बेटा, कोई भी ऑब्जर्वेशन ले लो आप, आर वन ले लिया बेटा, okay, rate one divided by what, concentration of A in observation one, ठीक है। अच्छा, तो यहां से देखो कितना आ रहा है बेटा, 0.693 है ना, अपॉन ये कितना आ रहा है 6.93 into ten to the power minus three, और ए की कॉन्सेंट्रेशन क्या है, ए की कॉन्सेंट्रेशन है बेटा 0.1, ठीक है। अच्छा, तो जरा हम देखते हैं बेटा यहाँ पे इसको अगर हम लोगों ने दिया यहाँ पे तो ये आ रहा है आपका 693 ten to the power three हटाओ यहाँ से, ठीक है, 693, और ये 0.1 गया तो ये 69.3, ओके। तो टी हाफ यहाँ से निकल के इतना आ रहा है बेटा, that comes out to be 10 minutes, ठीक है, ओके। तो पर मिनट दे रखा है अपन लोगों को 10 मिनट्स, एक ही ऑप्शन दिख रहा है, ऑप्शन नंबर 3 बेटा, ठीक है। तो चलो क्वेश्चन नंबर 20, अच्छा क्वेश्चन था, क्लियर, आसान भी था। इस तरीके के क्वेश्चंस केमिकल काइनेटिक्स से बहुत ट्रेंडिंग रहते हैं, अपन को पता ही है, है ना। सीधा स्ट्रेट फॉरवर्ड क्वेश्चन था, कोई कॉम्प्लेक्सिटी नहीं थी, ओके। चलो अगेन अपन लोग देखते हैं बेटा क्वेश्चन नंबर 23, इस क्वेश्चन को पढ़ते हैं जरा। For the reaction 2A plus B gives product when the concentration of A and B both are doubled, the rate of reaction increased from 0.3 to 2.4, ठीक है भाई। When the concentration of A alone is doubled, तो rate is increased from 0.3 to 0.6, clear। ये भी आसान है बेटा, ओके, 22 की तरह ही है, बस उसको थ्योरेटिकली लिख दिया उन्होंने, है ना। तो जरा हम देखते हैं बेटा, रेट लॉ निकालना है अपन लोगों को, इसलिए इस रिएक्शन के लिए हम लोग रेट लॉ अगेन क्या लिखेंगे, R is equal to what बेटा, K into A की पावर x and B की पावर y, ठीक है। अगर वो कह रहे हैं कि हम लोगों ने A की कॉन्सेंट्रेशन को भी डबल किया और B की कॉन्सेंट्रेशन को भी डबल किया, ऐसा ही तो बोला यार बेटा, अगर कंसंट्रेशन A और B दोनों की डबल कर दी जाए तो रिएक्शन का जो रेट है वो 0.3 से बढ़ के 2.4 हो जाता है। मतलब हम क्या लिखेंगे बेटा यहाँ पे कि भाई ये R1 मान लो बेटा और ये R2, ठीक है। यहाँ पे आप क्या करोगे, A की कॉन्सेंट्रेशन आपने डबल कर दी और B की कॉन्सेंट्रेशन भी आपने डबल कर दी, तो इसका मतलब क्या हुआ, दोनों को डबल करा तो पावर में x plus Y आएगा बेटा, okay. R2 by R one कितना है, R2 by R one जो है आपका वो कितना होगा, यहां से सब कुछ कैंसिल आउट हो जाएगा बेटा, टू की पावर एक्स प्लस वाई, और अपन को दिख रहा है यहाँ पे कि इन्होंने are to two point four लिखा है बेटा और ये जीरो पॉइंट थ्री लिखा हुआ है, ऐसा ही है ना, ठीक है। तो यहाँ पे two point four and zero point three, okay. Now यहाँ पे क्या आ रहा है बेटा, two to the power x plus y, clear. अच्छा नाउ यहां देखो बेटा, टू की पावर एक्स प्लस वाई क्या आएगा, ये आएगा एट, एट मतलब टू की पावर थ्री बेटा, ओके। इसका यही मतलब हुआ, मतलब x plus Y कितना आ गया, थ्री, ओके। चलो भाई एक इक्वेशन बन गई कि भाई अपना x plus वाई थ्री आ गया। नाउ वो अपन से क्या कह रहे हैं आगे बेटा कि अगर सिर्फ एक ही कॉन्सेंट्रेशन को डबल किया जाए तो रेट क्या होता है बेटा, पॉइंट थ्री से पॉइंट सिक्स हो जाता है। इसका मतलब क्या है बेटा, अगर हम लोगों ने एक ही कॉन्सेंट्रेशन को ही डबल करा, बी की कॉन्सेंट्रेशन को डबल नहीं करा, तो मतलब हम ऐसा लिख सकते हैं कि टू की पावर एक्स और जो रेट है के इंटू ए की पावर एक्स बी की पावर वाई और ये आर, ये थर्ड एक्सपेरिमेंट मान लो, ठीक है, इसको अपन लोगों ने, और रेट कितना हो गया बेटा, ये सिर्फ डिटेल में करा रहा हूं, एक अगर अपन लोगों को प्रैक्टिस ठीक ठीक से अपन लोग क्वेश्चन पढ़ते ही आंसर कर सकते थे बेटा, ठीक है, ओके। देखो मैं बताता हूं अभी कैसे, फिलहाल अपन लोग इसको जब मॉडिफाई करेंगे तो ये अपन लोगों का कैंसिल आउट हो जाएगा, R three by R one, R three कितना है अपना पॉइंट सिक्स और आर वन कितना था बेटा पॉइंट थ्री, ओके, तो point six upon point three कितना होता है, और टू की पावर एक्स, ठीक है। अच्छा तो यहां से क्या आया बेटा, यहां से आया एक्स आ गया वन, ठीक है, और x plus y is equal to three बेटा, तो y कितना आ गया यहां से टू, ओके। तो जब रेट लॉ लिखा जाएगा बेटा, ओके, तो रिएक्शन में ऑप्शन क्या दे रखे हैं अपन लोगों को इस क्वेश्चन में, order of reaction with respect to B is two. जरा देखते हैं बेटा, हाँ भाई, R is equal to K into A की पावर वन एंड बी की पावर टू, ये बात बिल्कुल करेक्ट है बेटा, ठीक है, तो मतलब यही ऑप्शन होना चाहिए आपका, क्लियर। अच्छा तो ठीक है, ऑप्शन जो है बेटा यही करेक्ट होगा, बाकी के ऑप्शन जो है आपके ऑब्वियस से गलत हो जाएंगे। Order of the reaction with respect to A is two नहीं होगा, टोटल ऑर्डर ये भी गलत हो गया, ये भी गलत हो गया, ये भी गलत हो गया, ठीक है ना, ओके। चलो हाँ देखो मैं बोल रहा था कि अगर ओरली इसको करना चाहते बेटा तो अपन लोग बोल सकते थे कि अगर दोनों की रेट लॉ एक्सप्रेशन लिखी जाए तो ए और बी दोनों की कॉन्सेंट्रेशन को डबल कर रहे हो और रेट जो है एट टाइम्स हो रहा है, इसका मतलब ऑर्डर जो सम ऑफ टोटल ऑर्डर होना चाहिए वो थ्री होना चाहिए, ठीक है। अच्छा अब सिर्फ ए को डबल कर रहे हो और रेट डबल हो रहा है, इसका मतलब क्या है, ए के रिस्पेक्ट में फर्स्ट ऑर्डर होनी चाहिए तो बी के रिस्पेक्ट में सेकंड ऑर्डर कितना वक्त लगा बेटा, ठीक है, हार्डली सेवन और एट सेकंड है ना, ओके। चलो बढ़ते हैं आगे।
नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ, क्वेश्चन नंबर 24। ये क्वेश्चन बेटा अपन लोगों को आर्हेनियस इक्वेशन से पूछा गया है, ठीक है, और ये आसान सा क्वेश्चन है, है ना। ग्राफ अपन लोगों को बताने हैं, ठीक है। तो जरा देखते हैं बेटा आर्हेनियस इक्वेशन क्या होती है। अपन लोगों को पता है भाई यहाँ पे कि आर्हेनियस इक्वेशन जो है K is equal to what, A into E to the power minus E A by R T होती है, ठीक है। अच्छा, अगर K को जो है अपन लोग क्या कर रहे हैं, T के साथ ग्राफ खींचेंगे बेटा, तो टेम्परेचर बढ़ेगा, क्लियर। इस पूरे टर्म को हम लोग ऐसे लिख सकते हैं बेटा, K is equal to something like E की पावर माइनस एक्स, ठीक है। और जो है यहाँ पे x is inversely proportional to T, अगर t बढ़ाओगे तो x घटेगा, और x घटेगा तो क्या होगा, e की पावर माइनस x की ओवरऑल वैल्यू क्या होगी, बढ़ेगी, है ना। तो यहाँ पे क्या होगा बेटा, ग्राफ इस तरीके से आएगा, ठीक है। अच्छा, समझ लो बात को, e की पावर माइनस एक्स का ग्राफ जो है x के साथ डिक्रीजिंग ऑर्डर में आता है बेटा, ठीक है। e की पावर माइनस एक्स का ग्राफ जो है इस तरीके से आता है, सबको पता है, क्लियर। <clears throat> X के बढ़ने के साथ तो x कम होने के बाद क्या होगा बेटा, ये इंक्रीज होगा, क्लियर। तो ये अपन लोगों को ग्राफ याद ही होगा। फिर दूसरा ग्राफ वो बोल रहे हैं K और वर्सेस ई ए का ग्राफ बोल रहे हैं। तो अगर एक्टिवेशन एनर्जी बढ़ेगी बेटा, ठीक है, तो यहाँ पे क्या होगा, X बढ़ेगा, क्योंकि X directly proportional to activation energy. तो यहाँ पे ये ग्राफ कैसा होगा बेटा, अगर एक्टिवेशन एनर्जी यहाँ पे क्या हो जाए, जीरो हो जाए सपोज, ठीक है, तो भी क्या होगा, K, ये एक्सप्रेशन क्या हो जाएगा, वन हो जाएगा बेटा। तो K is equal to A, मतलब कहीं यहां से स्टार्ट होगा ग्राफ और इस तरीके से ये ग्राफ एक्टिवेशन एनर्जी बढ़ने के साथ डिक्रीज होता जाएगा। तो जरा देखते हैं बेटा, क्या यही ग्राफ बना है, बिल्कुल सही है, ओके। ई ए वर्सेस के का ग्राफ अपन लोगों को और ई ए वर्सेस टी का ग्राफ, दोनों ही ग्राफ करेक्ट हैं अपने, ठीक है। तो <clears throat> जरा हम देखते हैं बेटा यहाँ पे कि वन is wrong, ठीक है, वन is wrong मतलब अपन का फर्स्ट ये है और सेकंड ये है, ठीक है। वन is wrong नहीं, ऐसा भी नहीं है बेटा, वन भी करेक्ट है और सेकंड भी करेक्ट है, clear. Both one and two are wrong, ये तो नहीं होगा, both one and two are correct, ये ऑप्शन करेक्ट होगा बेटा, ठीक है ना। थर्ड ऑप्शन अपन का जाएगा, क्लियर। तो ये 24 नंबर की प्रॉब्लम हो गई, क्लियर। Now next problem की तरफ बढ़ते हैं हम लोग, क्वेश्चन नंबर 25, ओके, ठीक है।
केपी और केसी का रेशियो बताना है बेटा अपन लोगों को 300 केल्विन पे। ओके, एट 300 केल्विन अपन लोगों को आरटी की कुछ वैल्यू दे रखी है और ये रिएक्शंस दे रखी हैं, ठीक है। अच्छा जी, चलो देखते हैं बेटा यहाँ पे केपी और केसी, ये केमिकल काइनेटिक्स का क्वेश्चन कम, केमिकल इक्विलिब्रियम का क्वेश्चन ज्यादा है, ठीक है। ओके, तो बेसिकली अपन लोग क्या करेंगे यहाँ पे, KP upon KC is equal to क्या होता है बेटा, केपी अपॉन केसी होता है RT to the power delta NG, ठीक है, ये बात अपन लोगों को ध्यान है। Now delta NG इसका कितना है बेटा, जीरो, ठीक है। अच्छा, इसका डेल्टा एनजी कितना है भाई, वन, यहाँ पे टू टू गैसियस मोल्स हैं, यहाँ पे भी टू गैसियस मोल है बेटा, तो ये अपन का जीरो होगा, ये तो अपन को पता ही है, टू माइनस वन वन होगा। इसका कितना आएगा बेटा डेल्टा एनजी, डेल्टा एनजी इसका आएगा minus two, two minus four is equal to minus two, ठीक है। तो डेल्टा एनजी अगर जीरो होता है बेटा तो केपी अपॉन केसी का जो रेशियो आएगा 24.62 डेसीमीटर क्यूब, इसकी पावर जीरो हो जाएगा, तो ऑप्शन वन होना चाहिए पहला, तो इसका तो पहला क्या क्या आएगा बेटा वन, ठीक है। ओके भाई, पहले की तो बात डाइजेस्ट हो रही बेटा। सेकंड डेल्टा एनजी अगर अपन लोगों का वन दे रखा है, ठीक है, तो केपी और केसी क्या आएगा बेटा, KP is equal to KC RT की पावर वन, ओके। अब आरटी की वैल्यू अपन को दे रखी है बेटा 24.62, तो 24.62, ठीक है, मतलब सेकंड ऑप्शन आपका क्या होगा 24.62, तो यहां से आएगा केपी अपॉन केसी जो आएगा वो क्या आएगा बेटा 24 पॉइंट, केपी अपॉन केसी आएगा 24.62, ठीक है। Now next अपन लोग बात करते हैं delta NG is equal to what, minus two, ठीक है। अब यहाँ पे देखो N2 plus three S two gives two N S three, ठीक है, इसके लिए डेल्टा एनजी क्या आ रहा है माइनस टू, ठीक है। तो इसके लिए देखो जरा KP upon KC is equal to क्या आएगा बेटा, ये आएगा आपका 24.62 to the power minus two, ठीक है। तो यहां से ये कितना आएगा बेटा one upon twenty four point six two, clear, to the power two. इसको मैं रफली ट्वेंटी फाइव मान लेता हूँ बेटा, ठीक है। ओके, डेसीमीटर में ही अपन लोगों को यूनिट चेंज करनी नहीं है बेटा, ठीक है, ये भी डेसीमीटर में, क्लियर। Now तो यहां से क्या होगा, अगर इसको मैं रफली 25 लेके सॉल्व करूं बेटा, 25 इंटू ट्वेंटी फाइव, ओके, तो रफली ये 1.6 के आसपास आता है बेटा, 1.6 point six into ten to the power minus three, okay. आप सॉल्व करोगे, क्लियर, तो यहाँ पे मेरे को <clears throat> ध्यान है 1.66 point six six into ten to power minus three मैंने सॉल्व करा था, तो ये करीब आता है बेटा। तो ऑप्शन कौन सा होगा अपने पास, ये तो हो ही नहीं सकता बेटा भाई, थ्री और फोर में अगर हमें कैलकुलेट भी नहीं करना होता तो सिक्स जीरो सिक्स तो नहीं हो सकता था ना बेटा, ठीक है, सिक्स जीरो सिक्स तो नहीं हो सकता था, देखो one upon twenty four point six two है ना। अच्छा तो ये बात क्लियर हो गई अपन को, क्लियर। अच्छा तो ये वन से तो कम ही होगा, चलो भाई तो ये अपन लोगों का इस पर्टिकुलर क्वेश्चन का आंसर कौन सा होगा बेटा, फोर्थ ऑप्शन करेक्ट होगा क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फाइव का। Clear. Now question number twenty six की तरफ बढ़ते हैं बेटा। ओके, क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सिक्स देखो, for an elementary chemical reaction, इन्होंने एलिमेंट्री रिएक्शंस बोल रखा है यहाँ पे, A two gives two A the expression of D A by D T. ठीक है भाई, D A by D T का मतलब क्या है बेटा, यहाँ पे अपन को बताना है। तो अगर हम देखें बेटा यहाँ पे D A by D T क्या है, rate of appearance of A है ना, तो D A by D T क्या है भाई, D A by D T का मतलब क्या है, this is what rate of appearance of A, rate of appearance of A है ना। अच्छा ये क्या होगा बेटा, फॉरवर्ड डायरेक्शन का रेट माइनस बैकवर्ड डायरेक्शन का रेट, यही होगा, ठीक है। अच्छा फॉरवर्ड डायरेक्शन का रेट क्या लिखा जाएगा, एलिमेंट्री रिएक्शन है अगर अपन के पास तो K one into A two forward direction का रेट कांस्टेंट, ठीक है, और ए टू की कॉन्सेंट्रेशन। ओके बेटा, माइनस ऑफ what, यहाँ पे बैकवर्ड डायरेक्शन के लिए क्या लिखा जाएगा, के रिवर्स या K minus one into A की पावर टू, भाई रिएक्शन कोएफिशिएंट के हिसाब से लिखेंगे ना बेटा, ठीक है, लॉ ऑफ मास एक्शन से लिखेंगे एलिमेंट्री रिएक्शन के लिए तो हम लोग, ठीक है, तो जो रिएक्शन कोएफिशिएंट होगा वही पावर में होगा, ठीक है। अच्छा नेट जो रेट ऑफ रिएक्शन होगा बेटा यहाँ पे वो क्या होगा, one by two D A by D T, rate of appearance of A, okay, और नेट रेट जो होगा बेटा वो R F minus R B के बराबर होगा, क्लियर। अच्छा नाउ अब देखो यहाँ पे नेट रेट अपन लोगों का R F minus R B के बराबर हो गया, rate of appearance divided by two, rate of appearance of A divided by two जो होगा वो नेट रेट ऑफ रिएक्शन होगा बेटा, क्लियर। तो यहां से D A by D T क्या आएगा, D A by D T आएगा two times of K one into concentration of A two minus two times of K inverse concentration of A का स्क्वायर, ठीक है। अच्छा जी, तो जरा देखते हैं कोई ऑप्शन है क्या अपने पास, two times of K A two, clear, okay बेटा ऑप्शन नंबर थ्री अपन को दिख रहा है, ओके सो ऑप्शन थ्री जो है अपन लोगों का आंसर होगा इसमें, ठीक है, ऑप्शन थ्री। चलो क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सिक्स हो गया, क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सेवन पे आ जाते हैं बेटा।
क्वेश्चन नंबर 27 देखो, पढ़ते हैं question. If a reaction follows the Arrhenius equation, the plot of ln K versus 1 by RT gives a straight line with a gradient of minus y unit. ठीक है, चलो भाई, ओके, जरा हम देखते हैं बेटा, अपन लोगों को आर्हेनियस इक्वेशन याद है, A into e to the power minus E A upon R T. यहां से अपन लोग L N K is equal to क्या होगा बेटा, L N of A minus E A upon R T. ठीक है, अब वो कह रहे हैं कि जो ग्राफ है L N K versus one upon R T का, तो चलो भाई हम लोग L N K versus one by R T, ठीक है, ये क्या होगा, एल एन ऑफ ए होगा। ठीक है, अब वो क्या कह रहे हैं अपन लोगों को बेटा, हाँ ठीक है, the plot gives straight line with a gradient of minus y unit. Okay, तो माइनस वाई यूनिट की बात हो रही है यहाँ पे। नाउ यहाँ देखो बेटा, यहाँ पे ग्रेडियंट मतलब स्लोप, ठीक है, तो स्लोप आपकी क्या होगी, ये अगर थीटा है तो slope is equal to minus tan theta है ना। ओके, अच्छा, तो स्लोप जो है आपकी माइनस वाई है बेटा, ठीक है, और इस अगर एक्सप्रेशन के हिसाब से देखें तो स्लोप इसकी क्या है अपने पास, आ, हमारे लिए स्लोप जो है वो है माइनस ई ए। दोनों को जरा कंपेयर करते हैं बेटा, ठीक है, तो यहाँ पे एक्टिवेशन एनर्जी क्या आएगी, वाई, है ना, दोनों को कंपेयर करा, इस, इसको और इसको जो डेटा गिवन है। पूछा जा रहा है अपन लोगों को the energy required to activate the reactant. Obvious activation energy पूछी जा रही है वाई के टर्म्स में, तो एक्टिवेशन एनर्जी वाई यूनिट होगा, clear. So answer is first. Okay, तो ऑप्शन नंबर 1 जो है आपका करेक्ट आंसर जाएगा, ठीक है बेटा। नाउ क्वेश्चन नंबर 28 पे आते हैं हम लोग, ठीक है, चलो भाई 28 पे आते हैं बेटा। क्या बोल रहे हैं देखो, यहाँ पे समझते हैं हम लोग। The reaction 2x gives B is zero order reaction. If the initial concentration of X is 0.2 molar, ठीक है भाई, X की concentration आपको कितनी दे रखी है बेटा, 0.2 molar. The half life is 6 hour. Half life कितना दे रखा है, 6 hour. When the initial concentration of X is 0.5 molar, the time required to reach its final concentration of 0.2 molar. ठीक है, अच्छा जी, तो देखो बेटा यहाँ पे, चलो इसको स्टार्ट करते हैं हम लोग। 2x जो है आपका यहाँ पे क्या होगा, सपोज बेटा अपन लोगों ने two x gives what B, okay, इसको लिया, ठीक है, two x gives B, okay, इसकी कॉन्सेंट्रेशन हमने वो ना ए नॉट लिखी, ठीक है, और यहाँ पे क्या है बेटा, टी टाइम पे मान के चलो ए नॉट में से एक्स गया, तो ये कितना बना बेटा, ये बना एक्स बाई टू, बी कितना बना एक्स बाई टू, ठीक है। अच्छा जी, अपन लोगों को रिएक्शन का रेट पता करना है, ठीक है, तो रिएक्शन का रेट क्या होगा बेटा, रिएक्शन का रेट देखो कैसे लिखा जाएगा भाई, रेट जो होगा वो या तो हम आ, एक्स के टर्म्स में लिखें बेटा, ठीक है, या हम लोग लिखें बी के टर्म्स में, ठीक है। तो यहाँ पे लिखेंगे हम लोग क्या, one by two times of what, rate of disappearance of x minus of delta x by delta t, okay, या dx by dt। तो one by two of dx by dt, ठीक है, ये हो जाएगा आपका क्या, रेट, ठीक है। चलो तो फिर dx by dt क्या होगा, आगे बढ़ते हैं हम लोग। तो देखो यहाँ पे dx जो है ऑलरेडी क्या है बेटा, डिक्रीजिंग है, नेगेटिव है, रेट ऑफ डिसअपीयरेंस के टर्म्स में लिख रहे हैं हम लोग। तो ओवरऑल जब रेट लिखेंगे dx by dt का अगर मैं एक्सप्रेशन लिखूंगा, ठीक है, तो क्या लिखने वाला हूं, रेट तो नेगेटिव नहीं होता ना, dx क्योंकि ऑलरेडी इसमें क्या है इंक्लूडेड है, तो इस नेगेटिव साइन को मैं बाहर ले ले रहा हूँ, ठीक है, इसके नेगेटिव साइन को नलीफाई कर रहा हूं मैं, ठीक है। तो यहां से क्या आएगा, dx by dt जो है is equal to two times of rate of reaction, ठीक है। और रेट लॉ एक्सप्रेशन क्या लिखा जाएगा बेटा, अगर हम देखें यहाँ पे जीरो ऑर्डर की जो रिएक्शन होती है उसके लिए रेट क्या लिखा जाएगा बेटा, अपन लोगों को पता है रेट जो होगा वो अमाउंट पे डिपेंड करेगा ही नहीं एक्स की, है ना, तो एक्स की पावर जीरो, क्लियर। तो यहाँ पे देखो बेटा अपन लोग सिंपली क्या लिखेंगे, जो रेट कांस्टेंट होगा, क्लियर, वो इस तरीके से लिखा जाएगा। तो dx by dt के टर्म्स में अगर मैं बात करूंगा तो यहाँ पे जो k होगा वो 2k के टर्म्स में लिखा जाएगा बेटा, ठीक है। अच्छा, उससे कोई फर्क नहीं पड़ने वाला, वो कैंसिल आउट होगा बाद में, ठीक है, तो कंफ्यूज होने की जरूरत नहीं है। यहाँ पे जब इसको इंटीग्रेट करेंगे तो क्या आएगा बेटा, इंटीग्रेट करोगे तो x is equal to आ जाएगा आपका 2kt, ठीक है। और कॉन्सेंट्रेशन ऑफ एटी जो होता है वो क्या होता है बेटा, ए not minus x लिखा जाएगा, मतलब A naught minus two K T, ये आपका ए टी हो गया बेटा, ठीक है। अब देखो यहाँ पे डेटा क्या दे रखा है उन्होंने, उन्होंने बोल रखा है कि हाफ लाइफ जो है अपनी सिक्स आवर है, ठीक है, अगर अपन लोग कॉन्सेंट्रेशन पॉइंट टू लेते हैं, ठीक है। तो जरा देखो यहाँ पे, अगर इस इक्वेशन में मैं ए not by two रखूं बेटा, ठीक है, तो ये अपन लोगों ने A naught by two is equal to A naught हमने जो भी लिया टू के, और ये टी हाफ के बारे में बोल रहे हैं, ठीक है, क्लियर। अगर टी हाफ की बात करें तो यहाँ पे टी हाफ कितना आएगा बेटा, देखो यहाँ से आएगा A naught by four K, है ना, A naught by four K, clear. अच्छा जी, अब देखो यहाँ पे बेटा ए not by four के जो है ये सिक्स आवर आपको दे रखा है, ए नॉट आपको पॉइंट टू लेना है बेटा, यहाँ से फोर के, तो के is equal to क्या आ गया, के की वैल्यू आ गई आपके पास point one upon six into two, ठीक है। मतलब मैं क्या लिखूंगा यहाँ पे, पॉइंट वन हटा दो बेटा, ठीक है, तो यहाँ पे वन लिखा मैंने, ये हटाया फोर्टी, ओके, ये ट्वेंटी कर दिया, ठीक है, तो सिक्स इंटू ट्वेंटी, ठीक है, ये के की वैल्यू आ गई, ओके। पूछा क्या जा रहा है बेटा अपन से, अपन से पूछा जा रहा है कि when the initial concentration of X is zero point five, the time required to reach the final concentration of zero point two molar will be, ठीक है, तो पॉइंट टू मोलर पहुंचाना है अपन को, है ना, ये मैंने हाफ लाइफ के लिए लिखा था बेटा पहला फॉर्मूला, ठीक है। अब देखो यहाँ पे अपन लोग यहाँ पे क्या कर रहे हैं, पॉइंट फाइव से पॉइंट टू पहुंचा रहे हैं, मतलब एटी कितना हो जाए बेटा पॉइंट टू, ये कितना हो जाए point five minus of two, time हमें पता करना है कितने टाइम में होगा, के की वैल्यू कितनी है बेटा one upon six into twenty into T, ठीक है। अच्छा यहां से क्या आएगा देखो बेटा, ये आएगा T and one upon sixty आ जाएगा यहां से बेटा, is equal to point three भाई point five minus point two point three, तो टी is equal to कितना आ जाएगा बेटा एटीन, क्लियर। तो समझ में आ गया, एटीन जो है कोई ऑप्शन में है क्या, ओके, एटीन आर जो है अपना ऑप्शन नंबर फोर है, है ना, तो option four will be the correct answer बेटा, ऑप्शन फोर एटीन आर, क्लियर। बढ़ा जाए आगे, चलो बढ़ते हैं आगे। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो बेटा, क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी नाइन।
Decomposition of X exhibit the rate constant 0.05 microgram per year. Clear? How many years are required for the decomposition of 5 milligram of X into 2.5 milligram? ठीक है, सॉरी माइक्रोग्राम है ना। तो अब देखो यहाँ पे बेटा इन्होंने रेट कांस्टेंट दे रखा है, रेट कांस्टेंट के अपन लोगों को दे रखा है 0.5 माइक्रोग्राम पर ईयर। ठीक है, अब हमें ऑर्डर तो पता ही नहीं है इस रिएक्शन का, क्या पता है? है पता बेटा। ठीक है, यहाँ पे देखो रेट कांस्टेंट की जरा यूनिट देखो, रेट कांस्टेंट की यूनिट क्या होती है बेटा? कॉन्सेंट्रेशन जो भी दे रखी हो उसकी यूनिट, ठीक है, to the power one minus N into second inverse या मिनट मिनट इनवर्स, ठीक है, या time inverse, basically time year में दे रखा है यहाँ पे। ठीक है, यहाँ पे कॉन्सेंट्रेशन किसके टर्म्स में दे रखी है बेटा? बेसिकली माइक्रोग्राम के टर्म्स में, माइक्रोग्राम पर ईयर दे रखा है। इसका मतलब क्या है? एन की वैल्यू क्या आनी चाहिए बेटा? एन की वैल्यू होनी चाहिए जीरो, मतलब this reaction should be what? Zero order. Clear? So ये सबसे यहाँ पे इंपॉर्टेंट पॉइंट था जो हमें समझने जैसा था। बाकी सारी कहानी तो हम जानते हैं बेटा, रेट कांस्टेंट अपन को 0.05 दे रखा है, ठीक है, 0.05, ठीक है, 0.05 अपन लोगों को रेट कांस्टेंट दे रखा है, ठीक है। और अपन लोगों को बोला जा रहा है कि 5 माइक्रोग्राम से 2.5 करना है अपन को, मतलब हाफ लाइफ एक तरीके से पूछी जा रही है बेटा। क्लियर? How many years? तो जीरो ऑर्डर के लिए अपन लोगों ने हाफ लाइफ का फॉर्मूला क्या निकाला है बेटा? ए not upon two के। ठीक है भाई, कर देते हैं बेटा। देखो भाई कैलकुलेशन आसान है क्योंकि जरूरी थोड़ा ना सारा फॉर्मूला निकाल के सॉल्व करें। 5 से डायरेक्ट 2.5 हो रहा है ना, क्लियर। तो यहाँ पे देखो बेटा, ये आपका 5 आपने माइक्रोग्राम लिया, यहाँ पे 2 into what point zero five, point zero five मतलब ये पॉइंट वन आएगा, ठीक है। तो यहां से क्या आएगा बेटा, 5 upon point one that comes out to be 50 year. Okay, कोई ऑप्शन है क्या बेटा? Yes, option number 3 is the answer, 29। तो देख सकते हैं अपन लोग बेटा कि आसान आसान सी प्रॉब्लम है, क्लियर। Chemical Kinetics से बहुत ज्यादा JEE मेंस में डिफिकल्टी लेवल पे ज्यादा नहीं होता है, क्योंकि कैलकुलेशन पार्ट उनको रिड्यूस भी करना है, तो कैलकुलेशन अगर रिड्यूस करेंगे तो प्रॉब्लम आसान ही फ्रेम होगी, क्लियर। क्योंकि यहाँ पे टाइम बाउंडेशन भी रहती है ना, टाइम भी बचाना है अपन लोगों को। चलिए तो फिर नेक्स्ट प्रॉब्लम की तरफ बढ़ते हैं बेटा, question number 30। Okay, question number 30 देखो। For a reaction consider the plot of ln K versus 1 upon T in the figure. Again Arrhenius equation से क्वेश्चन है बेटा। वो कह रहे हैं if the rate constant of reaction is 400 kelvin पे 10 to the power 5 है तो 500 केल्विन पे कितना होगा, ठीक है। चलो तो सॉल्व करा जाए, आसान है बेटा। एल एन के वर्सेस अपन लोगों को पता है बेटा L N K is equal to क्या आता है, L N A minus E A by R T, one by T का ग्राफ दे रखा है, तो आपको स्लोप जो दे रखी है बेटा वो कितनी है, फोर सिक्स जीरो सिक्स, ठीक है। तो अपन लोग यहाँ पे क्या करेंगे, अपन लोगों को जो है स्लोप अपने अकॉर्डिंग क्या होगी, clear, E A by minus of E A by R. तो ई ए बाई are कितना आ रहा है बेटा, यहां से आ रहा है अपने पास E A by R four six zero six, ये अपन लोगों को लिख लेना है यहाँ पे फोर सिक्स जीरो सिक्स, ठीक है। अच्छा नाउ अब जो प्रॉब्लम है बेटा अपन लोगों को दे रखा है, क्लियर, तो अपन लोगों को यहाँ यहाँ पे फॉर्मूला याद होगा बेटा, ठीक है, L N K two by K one is equal to E A by R, ठीक है, one by T one minus one by T two, ठीक है। अच्छा अब यहाँ पे एल एन को लॉग में कन्वर्ट करोगे तो log K two by K one क्या आएगा बेटा, ये आएगा आपका आ, ये तो फोर सिक्स जीरो सिक्स हो गया ना बेटा, अपॉन two point three zero three है ना, टू पॉइंट थ्री जीरो थ्री से डिवाइड करेंगे बेटा एल एन के को जब लॉग बेस टेन पे लिखेंगे, ठीक है। अच्छा वन अपॉन टी वन कितना है, one upon four hundred minus one upon five hundred T two है ना, क्लियर। यहाँ से दो जीरो हटा देते हैं अपन लोग बेटा, ठीक है, और यहाँ पे हंड्रेड कर देते हैं मल्टीप्लाई, ठीक है। अच्छा तो यहाँ से one upon four minus one upon five बचा, ठीक है। अब देखो यहाँ पे, यहाँ से क्या आ रहा है बेटा, फोर सिक्स जीरो सिक्स अपॉन क्या आ रहा है, टू थ्री जीरो पॉइंट थ्री, ठीक है। अच्छा तो और यहां से क्या आ रहा है बेटा, वन अपॉन ट्वेंटी है ना भाई, यही एलसीएम आएगा। तो अगर हम देखें यहाँ पे बेटा, तो इसको कट करोगे आप तो टू थर्टी ये कितने बार जाएगा, ये आपका ट्वेंटी टाइम्स जाएगा, क्लियर। तो log K two by K one यहाँ से कितना आ रहा है, ये जो आ रहा है बेटा सॉल्व करने पे log K two by K one ये आ रहा है ट्वेंटी ट्वेंटी कैंसिल आउट हो जाएगा, ये आ रहा है वन, तो K two by K one is equal to what बेटा, टेन की पावर वन मतलब टेन आ रहा है, तो K two will be equal to ten times of K one. पूछा क्या जा रहा है हमसे, जरा हम ये देखते हैं, पूछा हमसे जा रहा है कि भाई रेट कांस्टेंट 500 केल्विन पे कितना होगा, 400 पे आपको दे रखा है बेटा, 400 पे 10 की पावर माइनस फाइव दे रखा है, तो 400 पे 10 की पावर माइनस फाइव दे रखा है, तो 10 की पावर माइनस फाइव इंटू टेन कितना हो जाएगा, 10 की पावर माइनस फोर, तो ये आपका K2 आ जाएगा 10 की पावर माइनस फोर। समझ में आ गया, क्लियर। सो ऑप्शन कोई दिख रहा है अपन को, yes, option number four will be the correct answer. समझ में आ गया। चलो बढ़ते हैं आगे बेटा नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। क्वेश्चन नंबर थर्टी हो गया, क्वेश्चन नंबर थर्टी वन पे आते हैं। For the reaction two A plus B gives C, the values of initial rate at different concentrations. ठीक है भाई, ओके। अगेन अपन लोगों को बेटा रेट लॉ के टर्म्स में निकालना है। ओके, तो इसको ओरली कर दें क्या? ठीक है, चलो कर लेते हैं, इतनी सारी तो प्रैक्टिस कर चुके हैं अपन लोग। अब देखो बेटा यहाँ पे ए की कॉन्सेंट्रेशन, बी की कॉन्सेंट्रेशन अपन ने एज इट इज रखी है ना, और ए को डबल करा, तो यहाँ पे क्या हो रहा है बेटा, इनिशियल रेट भी क्या हो रहा है, मतलब रेट लॉ आप क्या लिखोगे, के इंटू ए की पावर एक्स बी की पावर वाई। अगर आपका बी की इनिशियल कॉन्सेंट्रेशन आपने सेम रखी और ए को डबल किया और इनिशियल रेट भी डबल हो रहा है, इसका मतलब एक्स क्या होना चाहिए बेटा, ए के रिस्पेक्ट में ऑर्डर होना चाहिए फर्स्ट ऑर्डर। ठीक है, अब देखो ये मैंने ऑब्जर्वेशन करा वन और टू। ठीक है, अब ऑब्जर्वेशन नंबर मैं कौन सा करता हूं बेटा, ऑब्जर्वेशन करते हैं अपन लोग बेटा टू और थ्री। ठीक है, तो इसको तो डबल करा और इसको भी डबल करा, तो ये कितने बार हो रहा है बेटा, ये इनिशियल रेट जो है आपका एट टाइम्स बढ़ रहा है, मतलब टू की पावर जो x plus Y है वो एट आ जाएगा, क्योंकि इसको भी डबल करा इसको भी डबल करा। क्लियर, तो रेट जो है आपका एट टाइम्स बढ़ रहा है, देखो है ना। तो यहाँ पे x plus Y कितना आ गया बेटा, थ्री है ना, और x plus y three आ गया, x तो वन हो गया, तो y कितना आ गया टू। ओके, तो इसका मतलब रेट लॉ क्या लिखोगे आप, रेट लॉ लिखोगे k into ए की पावर वन एंड b की power two. Okay, so option number one ही करेक्ट होना चाहिए बेटा, समझ बात को, क्लियर। तो चलो बढ़ते हैं अपन लोग आगे नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। तो क्वेश्चन नंबर थर्टी वन का ऑप्शन वन करेक्ट होगा। क्लियर, देख सकते हैं बेटा केमिकल काइनेटिक्स से बिल्कुल इजी इजी प्रॉब्लम है, एक दो प्रॉब्लम को अगर छोड़ दिया जाए। क्लियर, तो कोई भी कर सकता है, थोड़ी सी प्रैक्टिस करो बस केमिकल काइनेटिक्स की, पर्टिकुलरली फर्स्ट जो है <clears throat> फर्स्ट ऑर्डर रिएक्शन की, जीरो ऑर्डर रिएक्शन की। ओके, और ये जो रेट लॉ से रिलेटेड प्रॉब्लम्स हैं आसान आसान सी, और आर्हेनियस इक्वेशन। इसके अलावा अपन लोगों ने देखा होगा तो अभी तक कोई क्वेश्चन नहीं आया है, है ना। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर thirty two, thirty two number की प्रॉब्लम देखते हैं बेटा। ओके, वो कह रहे हैं for a reaction scheme A gives B and B gives C. ठीक है बेटा, ये कंसेक्यूटिव रिएक्शन है। Clear, if the rate of formation of B is set to be zero and the concentration of B is given by, अगर B का फॉर्मेशन रेट जीरो है और कॉन्सेंट्रेशन ऑफ B किस तरीके से दी जाएगी बेटा, क्लियर। अगर B के नेट रेट को जो है जीरो कर दिया जाए बेटा, क्लियर। तो अगर मैं बात करूं यहाँ पे dB by dt जो नेट होगा वो क्या होगा बेटा, Rate of appearance of B वो क्या लिखा जाएगा बेटा, dB by dt का जो, या हम लोग बोलेंगे फॉर्मेशन जो हो रहा है बी का, ठीक है, और बी का जो डिसअपियरेंस हो रहा है, ठीक है, मतलब हम लोग बोलेंगे minus dB by D T, ठीक है, या हम लोग ऐसे बोलेंगे कि जो बी डिसअपियर हो रहा है वो किस रेट से हो रहा है, ठीक है। वो कह रहे हैं कि अगर rate of formation of B, मतलब बी के फॉर्मेशन रेट को हम लोग सेट कर दें जीरो पे, ठीक है, यहाँ पे जो बेटा dB by dt net rate को वो जीरो करने की बात कर रहे हैं, ठीक है, क्लियर। यहाँ पे हम लोग बोले, यहाँ पे फॉर्मेशन की जगह आप जो है अपीयरेंस वाला एक्सप्रेशन लिखो, ठीक है, कि भाई किस रेट से बी अपीयर हो रहा है, क्लियर। अच्छा भाई फॉर्मेशन रेट नेट रेट की बात हो रही है बेटा, क्लियर, तो यहाँ इतने रेट से वो बन रहा है और इतने रेट से वो डिसअपियर हो रहा है, क्लियर। तो अपीयर कितने रेट से हो रहा है बेटा, इसके लिए क्या लिखा जाएगा भाई, इसके लिए लिखा जाएगा अपन का dB by dt K one into what, K one into what, concentration of A, ठीक है, इसको लिखा जाएगा बेटा K one into concentration of A minus minus of dB by dt क्या होगा, रेट ऑफ डिसअपियरेंस क्या होगा बेटा, K two into concentration of B, okay, ऐसा ही लिखा जाएगा K two into concentration of B. B की जो भी कॉन्सेंट्रेशन रहेगी उसी रेट से वो क्या होगा बेटा, आगे डिसअपियर होगा। देखो यहाँ पे देख सकते हैं हम लोग, क्लियर। अच्छा, और ये जो नेट रेट बोल रहे हैं वो, ठीक है, वो क्या हो गया, जीरो। क्या हो गया बेटा, जीरो। मतलब यहाँ पे K one into A is equal to what, K two into B होगा। तो बी की कॉन्सेंट्रेशन कितनी आएगी यहाँ से, बी की कॉन्सेंट्रेशन आएगी K one upon K two into concentration of A. ये जरा देखते हैं कोई एक्सप्रेशन है क्या बेटा इस तरीके का, K one K two A, K one plus K two A, K one upon K two A, clear. So obvious है K one upon K two A, ये थर्ड ऑप्शन होगा बेटा अपना आंसर, क्लियर। तो क्वेश्चन नंबर थर्टी टू हो गया अपना। बढ़ते हैं आगे नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। The given plot represents the variation of concentration of reactant R with the time for different reactions one and two. Okay, जो ग्राफ दे रखे हैं जरा हम लोग देखते हैं उसको, क्लियर। ये अपन लोगों को रिएक्टेंट आर है और उसकी कॉन्सेंट्रेशन है, क्लियर। अच्छा, अगर रिएक्टेंट आर की कॉन्सेंट्रेशन की बात करें बेटा टाइम के साथ, ठीक है, ये Are not कहीं से स्टार्ट हो रहा होगा माइनस समथिंग के टी, ठीक है, आर वर्सेस टाइम। ये एक्सप्रेशन किसके लिए बनता है, जीरो ऑर्डर के लिए, ये बात पता है अपन लोगों को, क्लियर, ठीक है ना बेटा। Okay, d x by d t से निकालते हैं, A T is equal to A naught minus K T, है ना। तो ये जो रिएक्टेंट की कॉन्सेंट्रेशन है टी टाइम पे वो initial concentration minus K T, clear. अच्छा, तो ये तो जीरो ऑर्डर का हो गया ग्राफ, ये सेकंड ग्राफ जो हुआ वो जीरो ऑर्डर का है, ठीक है। फर्स्ट ग्राफ जो है बेटा अगर हम देखें तो L N R versus time का जो ग्राफ आता है वो फर्स्ट ऑर्डर के लिए हम लोग लिखते हैं इस तरीके से। देखो भाई, फर्स्ट ऑर्डर के लिए क्या लिखते हैं हम लोग, d x by d t is equal to what, K into A, और इसको सॉल्व करने पे हम लोग क्या निकालते हैं बेटा, हम लोग निकालते हैं कि भाई जो के इंटू टी आता है वो क्या आता है, L N of A T by A naught, है ना। यहां से क्या आता है बेटा, अपन लोग जब इसको L N of A T निकालेंगे तो L N of A T क्या आता है बेटा, L N of A naught minus K T, है ना। तो ये जो फर्स्ट ऑर्डर काइनेटिक्स है, क्लियर, उसके लिए ग्राफ सेट करेगा बेटा ये, ओके। तो यहाँ पे ये क्या हो जाएगा, L N of R versus one upon T का जो स्ट्रेट लाइन का ग्राफ आएगा बेटा, ये फर्स्ट ऑर्डर काइनेटिक्स फॉलो करेगा, क्लियर। तो हम देखते हैं जरा option zero two one one zero one and one zero, so it is one and this is zero, okay. So one zero option बेटा फोर्थ ऑप्शन दिख रहा है अपन को, तो थर्टी थ्री का जो है ऑप्शन नंबर फोर आपका करेक्ट होगा, क्लियर। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर थर्टी फोर, ठीक है, ओके। चलो एक बार क्वेश्चन थर्टी फोर पढ़ लेते हैं हम लोग। देखो, a bacterial infection in an internal wound grows and exponentially वो इंक्रीज करता है एन नॉट ई की पावर एक्सपोनेंशियल टाइम के साथ, where the time t is in hours, ठीक है, ओके भाई समझ में आ रहा है। A dose of antibiotic taken orally needs one hour to reach the wound, ठीक है भाई। Once it reaches there the bacterial, मतलब जो एंटीबायोटिक हम लोगों ने ली है, ठीक है, उस जो वुंड है, इंजरी है या घाव है, उस तक पहुंचने में जो है एंटीबायोटिक के पार्टिकल्स को एक घंटा समय लगेगा बेटा, ठीक है। तो the bacterial population goes down as dn by dt is equal to minus five of n square. तो बैक्टीरियल पॉपुलेशन जो है इस रेट से कम होने लगेगी, ठीक है, dn by dt is equal to minus five n square. What will be the plot of n naught by n versus t after one hour? तो देखो बेटा यहाँ पे अपन लोगों को ये पता है कि dn by dt is equal to minus five n square है, ठीक है। अच्छा, और एक घंटे के बाद की कहानी बतानी है अपन लोगों को, तो एक घंटे की बाद की कहानी कहाँ से स्टार्ट होगी, यहाँ से dn by dt is equal to minus five n square. तो जरा हम देखते हैं बेटा यहाँ पे dn by dt is equal to what, minus of five N square, ठीक है। अपन क्या करें यहाँ पे बेटा, d n one upon N square को साथ में निकाल लो यहाँ से, यहाँ से क्या आएगा minus of five d t, ठीक है। इंटीग्रेट कर दो बस उठा के, क्लियर। यहाँ पे बेटा अपन लोगों ने इसको इंटीग्रेट करा, ठीक है, और कहाँ से स्टार्ट करा था अपन ने बेटा, एन नॉट से एन, है ना, और यहाँ पे क्या आएगा बेटा, इसको इंटीग्रेट कर दो जीरो टू टी, ठीक है। अच्छा जी, तो यहाँ से क्या आएगा बेटा, यहाँ से तो आएगा माइनस ऑफ फाइव टी, और यहाँ से क्या आएगा देखो इंटीग्रेट करेंगे तो यहाँ से आएगा माइनस ऑफ भाई एन की पावर माइनस टू होगा तो एन की power minus two plus one, okay. तो यहाँ पे क्या आएगा बेटा, माइनस अपन लोगों ने निकाला बाहर, ठीक है, या हम लोग लिखे हैं इसको minus of one by N, ऐसा लिख सकते हैं बेटा। लिमिट्स लगाएंगे N naught to the power N naught and N, है ना। अच्छा जी, अब क्या करें बेटा, यहाँ पे, यहाँ पे जो है आपका <clears throat> लिमिट्स लगाएंगे तो one by N naught minus one by N is equal to what, minus five T, ऐसे ही होगा, क्लियर। तो अब देखो यहाँ पे बेटा, यहाँ पे क्या आएगा भाई, इसको मल्टीप्लाई कर देंगे तो यहाँ पे क्या आएगा one by N, okay, minus one by N naught is equal to five T, ठीक है। अच्छा जी, तो यहाँ पे पूछा क्या जा रहा है अपन से, पूछा जा रहा है देखो बेटा टाइम के साथ जो है पॉपुलेशन पूछी जा रही है, ठीक है। तो ऑब्वियस है यहाँ पे देखो बेटा एन नॉट से मल्टीप्लाई कर दो तो N naught by N minus one is equal to what बेटा, five N naught T. N naught तो कुछ डेफिनेट वैल्यू रही होगी बेटा, फिक्स है ये तो वेरिएबल है नहीं है। अब एन नॉट बाई एन को हम लोग वाई की जगह लिख रहे हैं, ठीक है। तो यहाँ पे अपन लोगों ने क्या करा, N naught by N is equal to one plus five N naught T, ठीक है। यहाँ पे देखो बेटा y is equal to something c plus m x वाली लाइन आ रही है टाइम के साथ, ठीक है। हम लोगों ने जरा देखा, क्लियर। तो ये ग्राफ कैसा आ रहा है देखो, आप देख सकते हो यहाँ पे ग्राफ कैसा आ रहा है, ग्राफ आ रहा है बेटा एन नॉट बाई एन का लाइक this time के साथ, ठीक है। सो स्ट्रेट लाइन ग्राफ आ रहा है, okay. So option number four will be the correct answer, ठीक है। तो जरा देखो बेटा, ओरिजिन से पास नहीं होना चाहिए, कुछ इंटरसेप्ट है, तो ये ऑप्शन नंबर फोर ही सबसे अप्रोप्रिएट दिख रहा है, बाकी तो ये कर्वेचर है बेटा, क्लियर, ये इस तरीके से जा नहीं सकता, ओके। तो option number four will be the correct answer, ठीक है। ये तो एक घंटे के बाद पूछा है बेटा, तो ये दो बार तो स्लोप बदलेगा नहीं, है ना, तो ऑप्शन नंबर वन भी नहीं हो सकता। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर थर्टी फाइव की तरफ आगे बढ़ते हैं हम लोग।
क्वेश्चन नंबर 35 देखो, for the reaction of H2 with I2 the rate constant is this one at 327 degree and 1 decimeter cube, ये आपका बेटा रेट कांस्टेंट है दो अलग अलग टेम्परेचर पे। Activation energy of the reaction in kilojoule per mole, ठीक है भाई, आर की वैल्यू आपको दे रखी है। ओके, तो 35 के करस्पॉन्डिंग जो है बेटा आ, अपन लोग फॉर्मूला क्या लिखते हैं, चलो फॉर्मूला क्या लिखते हैं दो डिफरेंट टेम्परेचर के लिए, log K2 by K1 is equal to what, is equal to what बेटा, E A upon 2.303 R 1 upon T one minus 1 upon T two, ठीक है। अच्छा जी, अपन लोगों को K2 और K1 दे रखा है, ठीक है, K2 कितना दे रखा है और K1 कितना दे रखा है। K2 दे रखा है आपको 1 डेसीमीटर क्यूब, है ना। ओके चलो वैल्यू पुट करते हैं बेटा, see log of 1 decimetre cube upon नीचे जो K1 कितना है बेटा 2.5 इंटू टेन की पावर माइनस फोर, ठीक है। ये अपन को पता करना है, ये तो आपका 2.303 आर 1 बाई टी वन कितना बेटा, 327 को केल्विन में कन्वर्ट करो बेटा, कितना आएगा 600 माइनस 800 केल्विन, 527 को अगर आप कन्वर्ट करोगे, ठीक है, क्लियर। अच्छा अब यहाँ से एक्टिवेशन एनर्जी निकालनी है, है ना। अच्छा यहाँ पे क्या होगा बेटा, लॉग ऑफ इसको अपन लोग क्या करते हैं, ऊपर भेज दो इसको, तो 100 कर दो इंटू टेन की पावर थ्री कर दो बेटा, यहाँ पे अपन लोगों को 25 मिल जाएगा यहाँ से। ओके तो ये 4 आ जाएगा, 4 इंटू टेन की पावर थ्री, है ना। अच्छा और यहाँ पे क्या आएगा बेटा, एक्टिवेशन एनर्जी पता करना है, ये 2.303, आर की वैल्यू 8.314, यहाँ से अपन लोग 100 को बाहर निकाल लेते हैं, ठीक है। और यहाँ पे क्या बचेगा बेटा 24, और यहाँ पे एलसीएम ले लिया अपन ने 24, और 4 माइनस थ्री मतलब वन अपॉन ट्वेंटी फोर आएगा, ठीक है। अच्छा तो अब पूरी इस कैलकुलेशन को जब अपन लोग करते हैं बेटा, ठीक है, तो यहां से क्या बचेगा देखो, log 4 into ten power three मतलब ये आएगा three point six zero two zero, है ना, इंटू what बेटा 2.303 कर दो, इंटू 8.314 कर दो, इंटू हंड्रेड इंटू ट्वेंटी फोर, ठीक है, यही बचता है अपने पास, ठीक है। और ये आ जाएगा आपका बेटा एक्टिवेशन एनर्जी ई ए, क्लियर। जब इसको सॉल्व करोगे तो मैंने सॉल्व करा था बेटा, ये अराउंड 165 पॉइंट जो है ये अपन लोगों ने देखो बेटा <clears throat> एक चीज नोटिस करनी पड़ेगी यहाँ पे, अपन लोग जब आंसर निकालेंगे तो जूल में आएगा यहाँ से, ठीक है, जूल में आएगा, उसको किलो जूल में कन्वर्ट करोगे तो इन किलो जूल जो है अपन लोगों का आंसर 165.7 के अराउंड आता है, क्लियर। तो अराउंड जब राउंड फिगर करोगे इसको तो 166 के अराउंड आता है, क्लियर। इसको आप लोग सॉल्व कर लेना, क्लियर, मैंने तो कर लिया था। तो ये 166 इसका आंसर आता है बेटा, ठीक है। तो यहाँ पे देखो <clears throat> हाँ, क्वेश्चन नंबर 35 166, क्लियर, उसको सॉल्व करा है बेटा, 166 आएगा। नेक्स्ट अपन लोग बात करते हैं 36, क्वेश्चन नंबर 36। In the following reaction X A gives Y B, ठीक है भाई, इन्होंने लॉग लिया है, ठीक है, और कुछ रिलेशन अपन लोगों को पूछ रहे हैं, क्लियर, लेकिन जिस तरीके से लिखा गया है उसको जरा हम लोग अपने हिसाब से मॉडिफाई करते हैं। लॉग लिया है इन्होंने कुछ, है ना, तो जरा हम इसका एक्सप्रेशन लिखते हैं, रेट एक्सप्रेशन। तो रेट एक्सप्रेशन क्या लिखोगे बेटा यहाँ पे, one upon x minus of D A by D T, ऐसे ही लिखोगे, ओके। और यहाँ पे क्या आएगा बेटा, one upon y D B by D T, ठीक है। अच्छा, यहां से क्या आएगा बेटा, minus of D A by D T is equal to क्या आएगा, x upon y D B by D T. अब दोनों साइड जरा लॉग ले लो, सिर्फ मैथमेटिकल का खेल, मैथमेटिक्स का खेल किया है इसमें बेटा, ठीक है। और क्वेश्चन वैसे बहुत टफ कुछ नहीं है इसमें। लॉग लिया अपन लोगों ने तो यहां से क्या आएगा, log of minus of D A by D T is equal to what, log of dB by D T plus log of x upon y. अब जरा दोनों ही एक्सप्रेशन को आप कंपेयर करो तो यहां से एक चीज समझ आ रही है अपन को, क्या, चलो यहां से नेक्स्ट बात अपन को क्या समझ आ रही है बेटा कि log of x upon y जो आ रहा है वो आ रहा है point three zero, point three zero one zero, तो x अपॉन वाई कितना आएगा, x अपॉन वाई आएगा टू, तो x is equal to कितना आ गया, टू वाई। समझ रहे बात को बेटा, तो x होना, x और x और y का जो रिलेशन आया x is equal to two y आया बेटा, ठीक है। तो यहाँ पे देखो x is equal to two y, पहली रिएक्शन जरा देखते हैं बेटा, इसके लिए क्या बनेगा, N two O four gives what, twice of NO2, यही लिखा जाएगा। क्या x तो वन हो गया बेटा, y is equal to two हो गया, ठीक है। तो क्या x is equal to two y hold करेगा? नहीं करेगा। X की जगह वन रखो, one is equal to four तो नहीं हो सकता ना, ठीक है। तो पहला ऑप्शन नहीं हो सकता। नेक्स्ट ऑप्शन जरा चेक करते हैं हम लोग। इसमें सी टू एच फोर दे रखा है और यहाँ पे सी फोर एच एट दे रखा है बेटा, ठीक है। तो मतलब यहाँ पे अगर हम लोग टू से मल्टीप्लाई करें तो इक्वेशन बैलेंस होगी, तो x is equal to two और y is equal to one, ठीक है। तो क्या ये रिलेशन होल्ड करेगा बेटा, x is equal to two y वाला? बिल्कुल करेगा, ठीक है। x की जगह टू रख दो, y की जगह वन रख, ठीक है, तो ये होल्ड करेगा। तो मतलब यही आपका करेक्ट ऑप्शन होना चाहिए बेटा, ठीक है। यहाँ पे तो थ्री का आ, जो है मल्टीप्लीकेशन हो रहा है, है ना, यहाँ पे कोई चेंज ही नहीं हुआ है, आइसोमेरिज्म वाली रिएक्शन है ये, तो आइसोमराइजेशन हो रहा है। तो सबसे अप्रोप्रिएट आंसर कौन सा बेटा? सेकंड। क्लियर? सो थर्टी सिक्स का जो है आपका सेकंड ऑप्शन करेक्ट जाएगा। ओके, बढ़ते हैं आगे नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बेटा। समझ आया? अच्छा क्वेश्चन था, इंटरेस्टिंग क्वेश्चन था thirty six. Clear? Now thirty seven number देखते हैं बेटा। NO2 required for a reaction is produced by the decomposition of N2O5 in CCl4 as per the equation. ठीक है भाई। The initial concentration of N2O5 is 3 and it is 2.75 mole per liter after 30 minutes. ठीक है भाई। The rate of formation of NO2, okay, इसमें तो बहुत आसान है बेटा ये तो। Rate of formation of NO2, वो कह रहे हैं कि initial concentration of N2O5 is 3 and it is 2.75 after 30 minutes. ठीक है, तो rate of formation of NO2, rate of formation of NO2 क्या लिखा जाएगा बेटा? ठीक है, मतलब d of NO2 by dt, अगर रेट रेट एक्सप्रेशन से जाएं हम लोग तो one upon four d of NO2 by dt is equal to what बेटा, one by two minus of what, d of N2O5 by dt। ठीक है भाई, है ना। नाउ अब देखो यहाँ पे क्या करें, इसमें अपन लोगों को पूछा जा रहा है d of NO2 by dt is equal to क्या होगा, two of minus of d of N2O5 by dt। ठीक है, अच्छा जी, और ये कितना है बेटा अपना, ये अपन लोगों को क्या दे रखा है, मतलब delta of N2O5, change in concentration of N2O5 by delta T multiplied by two कर सकते हैं हम लोग। ठीक है, ये कितना आ रहा है, ये आपको जो है क्या वैल्यू दे रहा है बेटा, 2.75 और 3, कितना गैप हुआ 0.25 का, भाई कितने का, आ, 3 मोलर से आप ड्रॉप हो गए 2.75 पे पहुंच गए, मतलब ये कितना आ रहा है बेटा 0.25 है ना। 0.25 out of how many seconds, या कितने टाइम में गया अपन लोगों का चेंज कितने का हुआ कॉन्सेंट्रेशन का, 0.25 मोलर कॉन्सेंट्रेशन चेंज हुई है 30 मिनट्स में, ठीक है बेटा। अच्छा तो यहां से क्या आएगा, देखो अपन को पूछा क्या जा रहा है, हम्म ठीक है भाई, तो इसको जरा हम लोग सॉल्व करते हैं बेटा, क्या आएगा देखो, इसको लिखा हम लोगों ने 0.25 मतलब 0.5 अपॉन 30, क्लियर। यहां से आएगा आपका 5 अपॉन 300, ठीक है, मतलब 1.667 into ten to the power minus two बेटा। ओके, सो ये आंसर अपन लोगों को मिलेगा क्या, देखो ऑप्शन नंबर 1 अपन लोगों को दिख रहा है बेटा क्वेश्चन नंबर 37 में, clear. So option 1 will be the correct answer. Okay, तो ये आपका 37 हो गया। 38 पे आगे बढ़ते हैं, क्लियर। आसान था क्वेश्चन बेटा, दिखने में बड़ा था, क्लियर। चलो तो क्वेश्चन नंबर 38 देखते हैं बेटा। 38 क्वेश्चन में क्या है, पढ़ते हैं पहले। During the nuclear explosion one of the product is strontium 90, ठीक है भाई। हाफ लाइफ इसका दे रखा है 6.93 इयर्स, है ना। If 1 microgram of strontium 90 was absorbed in the bones of a newly born baby, ठीक है, न्यूली बॉर्न बेबी जो है उसकी बोन्स में ये एब्जॉर्ब हुआ 1 microgram of strontium in place of calcium, calcium की जगह सब्स्टिट्यूट हुआ है। How many time, how much time in years is required to reduce it by 90% of its, it, if it is not lost by metabolically, अगर मेटाबॉलिक सिस्टम इसको, आ, बाहर नहीं निकालता है तो 90% जो नेचुरल फेनोमेनन है उसका रेडियो एक्टिव डिकम्पोजिशन के थ्रू, तो वो, आ, कितना वक्त लेगा, ये अपन लोगों को पूछा गया है, ठीक है बेटा। अच्छा, अपन लोगों को पता है जो रेडियो एक्टिव डिके होता है <clears throat> वो क्या होता है बेटा, एक फर्स्ट ऑर्डर काइनेटिक्स होती है, है ना। और फर्स्ट ऑर्डर काइनेटिक्स के लिए अगर हम बात करें तो यहाँ पे अपन लोगों को जो है, चलो सॉल्व करते हैं। अपन लोगों को क्या होता है, K T is equal to what, L N of A naught upon A naught minus X, यही फॉर्मूला लिखते हैं हम लोग, ठीक है। अच्छा, अब देखो बेटा यहाँ पे जो टाइम है अगर सपोज करो हम लोग x percent की बात करते हैं तो इसको जनरलाइज कैसे करा जाए, one upon K L N of hundred out of x percent out of hundred, अगर x percent decompose हो रहा है तो हंड्रेड माइनस एक्स, ये एक जनरल फॉर्मूला लिखा हमने, ठीक है, क्योंकि हमसे पूछ रहे हैं कि वो 90 परसेंट के लिए क्या रेशियो होगा, 90 परसेंट डिकम्पोज होने के लिए कितना समय जाएगा। तो हम देखते हैं बेटा यहाँ पे कि <clears throat> टी नाइन्टी परसेंट के लिए हम लोग क्या लिखने वाले हैं, यहाँ पे हम लोग लिखेंगे वन बाई के, ये जनरल फॉर्मूला ध्यान ही रख लो, ठीक है, आसानी होगी बेटा आपको, क्लियर। अच्छा, T ninety percent one by K L N of hundred upon hundred minus ninety, ठीक है, मतलब यहां से कितना आ रहा है one by K L N of ten, ये फर्स्ट इक्वेशन, ठीक है। और टी फिफ्टी परसेंट मतलब हाफ लाइफ अपन लोगों को अगर देखें तो हमारे लिए हाफ लाइफ का फॉर्मूला क्या आएगा, L N of hundred upon hundred minus fifty is equal to क्या आएगा, one upon K L N of, ठीक है, टू, ठीक है ना। अच्छा यही बचेगा, ठीक है। अब जरा वन अपॉन टू कर देते हैं बेटा, ठीक है। तो अब वन अपॉन टू करेंगे तो क्या आएगा यहां से, see T ninety percent divided by T fifty percent that comes out to be what. अच्छा, इस क्वेश्चन में कोई ऑप्शन नहीं दे रखे हैं, ये न्यूमेरिकल बेस्ड प्रॉब्लम में पूछा गया था बेटा, ठीक है। तो यहाँ पे जरा हम देखते हैं कि न्यूमेरिकल बेस्ड प्रॉब्लम के लिए, ठीक है, इसको कैसे मैनिपुलेट करें। ऑप्शन तो है नहीं है तो अपन लोग पूरा ही डिटेल Solution करेंगे इसका, ठीक है। ओके, यहाँ पे आ रहा है बेटा एल एन टेन और ये आ रहा है एल एन टू, ठीक है। अच्छा जी, अब देखो बेटा यहां से क्या आएगा, T ninety percent is equal to क्या आएगा, एल एन टेन क्या होगा, आ, और यहाँ पे टी फिफ्टी परसेंट अपन लोगों को दे रखा है, एल एन टेन, ठीक है। एल एन टू क्या होगा बेटा, two point three zero three log two, that is zero point six nine three. और टी फिफ्टी परसेंट कितना दे रखा है, टी हाफ दे रखा है सिक्स पॉइंट नाइन थ्री ईयर्स, ठीक है। तो जरा इसमें सिक्स पॉइंट नाइन थ्री ईयर्स का मल्टीप्लाई करते हैं, ठीक है। यहां से क्या आएगा बेटा, ये आ रहा है आपका, ये टेन टाइम्स कैंसिल आउट होगा तो बचा टेन एल एन टेन, ठीक है। एल एन टेन क्या होगा बेटा, यहां से two point three zero three log ten, two point three zero three आएगा तो two point three zero three multiplied by ten, okay, that comes out to be how much, twenty three point zero three. This will be the time in years, ठीक है, required for the decay of ninety, ninety percent. Clear? तो इस तरीके से एक आसान सी प्रॉब्लम थी, है ना। तो <clears throat> ये फॉर्मूला जरूर आप लोग याद रख लेना बेटा, इससे शॉर्टकट तरीके से हम लोग क्या करते हैं उसको मैनिपुलेट कर लेते हैं, बार बार लंबा फॉर्मूला याद नहीं रखो, ठीक है, अगर हमें परसेंटेज वगैरह के टर्म्स में दिया गया है आपको। क्लियर? नेक्स्ट प्रॉब्लम पे आते हैं बेटा। ओके, नेक्स्ट प्रॉब्लम देखो यहाँ पे 39 नंबर की जो प्रॉब्लम है। Okay, twice of H two gas plus twice of NO gas gives N2 gas plus 2H2 gas, ठीक है। अच्छा जी, तो अगर हम देखें यहाँ पे बेटा, वो कह रहे हैं ऑब्जर्व्ड रेट एक्सप्रेशन इज, आपको रेट एक्सप्रेशन दिया गया है के एफ इंटू एन ओ का स्क्वायर इंटू एच टू। अगर हम देखें बेटा यहाँ पे तो रेट लॉ जो रेट एक्सप्रेशन लिखा गया है वो के एफ, मतलब ऑब्वियस है ये फॉरवर्ड डायरेक्शन का ही लिखा गया है, तो रेट फॉरवर्ड डायरेक्शन का के एफ इंटू एन ओ का square into H two rate law के हिसाब से। क्लियर? अच्छा, तो अगर हम देखें ये इक्वेशन आपकी जो रिएक्शन है वो एलिमेंट्री तो नहीं है, ओके, ये कॉम्प्लेक्स रिएक्शन रही होगी जिसमें क्या है स्लो स्टेप में एनओ के दो मोल और H2 का एक ही मोल पार्टिसिपेट कर रहा होगा फर्स्ट स्टेप में। क्लियर? ये तो मैकेनिज्म हो गई। अब अपन लोगों को पता ये करना है बेटा कि इसका rate expression for the reverse reaction क्या होगा, ये फॉरवर्ड रिएक्शन का दे रखा है। ओके, तो अगर हम लोग इस रिएक्शन को रिवर्सिबल मानते हैं, ठीक है, तो यहाँ पे क्या होगा बेटा, इस रिएक्शन के लिए केसी क्या लिखा जाएगा, देखो केसी लिखा जाएगा concentration of nitrogen into water vapour का स्क्वायर, ठीक है, अच्छा, अपॉन एनओ की कॉन्सेंट्रेशन का स्क्वायर एंड H2 की कॉन्सेंट्रेशन का स्क्वायर, ठीक है, ऐसा लिखा जाएगा बेटा। अब इक्विलिब्रियम कांस्टेंट जो होता है वो क्या होता है, के एफ अपॉन के बी के बराबर होता है, ठीक है। अच्छा जी, N2 and H2O का स्क्वायर अपॉन NO का स्क्वायर एंड H2 का स्क्वायर, ठीक है बेटा। अब KF मल्टीप्लाइड बाई आप क्या करो, NO का स्क्वायर इधर भेज दो इंटू H2, क्लियर. अच्छा, तो यहाँ पे क्या होगा बेटा, KB into what, N2 और H2O का square upon what, upon, upon आएगा यहाँ पे कॉन्सेंट्रेशन ऑफ H2, ठीक है। अब ये चीज जो है जरा अपन देखते हैं, कि के एफ इंटू एनओ का स्क्वायर इंटू एच टू क्या आएगा। ये चीज अपन लोग देखें बेटा तो ये आप रेट ऑफ फॉरवर्ड डायरेक्शन बोल सकते हो। क्या बोल सकते हो? रेट ऑफ फॉरवर्ड डायरेक्शन, ठीक है। अच्छा, इसी के बारे में उन्होंने दे रखा है, क्लियर। तो बाकी का जो बचा हुआ एक्सप्रेशन होगा वो क्या होगा बेटा, इक्विलिब्रियम पे ही ये बात लिख सकते हैं अपन लोग, rate of forward is equal to rate of backward. तो ये सारा एक्सप्रेशन किसके बराबर होगा, आरबी के बराबर। तो रेट ऑफ बैकवर्ड डायरेक्शन का जो एक्सप्रेशन आएगा, ठीक है, वो क्या आएगा, K B into N two into H two O का square upon H two, clear. So अगर इस एक्सप्रेशन को हम लोग देखें तो यहां से क्या आएगा बेटा, second option will be the correct one. Okay, K B into what, N two into H two O का स्क्वायर अपॉन एच टू, ठीक है। नाउ तो ये अपन लोगों का 39 नंबर की प्रॉब्लम हुई बेटा काइनेटिक्स की। नेक्स्ट प्रॉब्लम जो है अपन लोग 40 पे चलते हैं, है ना, आसान प्रॉब्लम थी ये भी। Okay, the rate of certain activity biochemical reaction at physiological temperature occurs 10 to the power 6 times faster with enzyme than without. ठीक है भाई, एंजाइम के साथ ये जो रिएक्शन हो रही है वो 10 to the power 6 times हो रही है बेटा। The change in the activation energy, clear. अच्छा, तो एंजाइम मतलब क्या कर रहा होगा, कैटालिटिक एक्टिविटी होती है एंजाइम की, है ना। तो जो रेट होगा वो बेसिकली हम लोग बोल सकते हैं कि जो 10 to the power 6 times faster rate है, मतलब रेट कांस्टेंट की वैल्यू क्या हो गई, 10 टू the power 6 times बढ़ गई, है ना। आर्हेनियस इक्वेशन का फॉर्मूला लगाए बेटा, K is equal to what, A into E to the power minus E A upon R T, ठीक है। अच्छा, ये तो के वन हो गया। अब कैटलिस्ट की प्रेजेंस में जो हो रहा है वो के जो हो रहा है वो actually 10 to the power 6 times हो जा रहा है बेटा, क्लियर। तो रेट कांस्टेंट बढ़ गया आपका A into E to the power minus E A in presence of catalyst, okay, in presence of catalyst E A C लिख देता हूं इसको अपॉन आर टी, क्लियर बेटा। अच्छा जी, अब अपन लोग क्या करें इसमें, सेकंड डिवाइडेड बाई फर्स्ट कर दो, तो यहां से क्या आ रहा है बेटा, 10 की पावर 6, ए ए तो कैंसिल आउट हो गया, ई टू दी पावर आप यहां पे क्या करो, E A minus E A C, ठीक है, clear upon R T, okay भाई। अब यहां पे क्या करो बेटा, एल एन के साथ एक्सप्रेशन देखो तो 6 of L N of 10 is equal to what बेटा, E A minus E A C by R T, ऐसे ही लिखा जाएगा, ठीक है। अब अपन लोग देखते हैं कि भाई E A minus E A C कितना आ रहा है, E A minus E A C जो आ रहा है वो आ रहा है सिक्स, एल एन टेन कितना होगा बेटा, एल एन टेन होगा two point three zero three log ten, log ten कितना होता है one into what R T, clear. तो ये तो डिफरेंस आ गया किसका बेटा, एक्टिवेशन एनर्जी कितनी ड्रॉप हुई है, क्लियर। अब हमसे पूछा जा रहा है change in activation energy upon adding enzyme. तो एडिंग एंजाइम जब हम लोग ऐड कर रहे हैं एंजाइम तो यहाँ पे क्या होगा, delta E A activation energy में जो चेंज आ रहा है वो क्या आएगा, activation energy in presence of catalyst minus activation energy, ठीक है। यहाँ पे activation energy in presence of catalyst मतलब यहाँ पे क्या आएगा बेटा, minus of six into two point three zero three R T, clear. तो यहाँ पे जरा हम देखते हैं ऑप्शन कौन सा है, क्लियर, ओके। तो यहाँ पे देखो बेटा सिक्स आर टी के साथ टू पॉइंट थ्री जीरो थ्री भी रहना जरूरी है, क्लियर। सो अपन लोग देखते हैं यहाँ पे दो ऑप्शन है, लेकिन एक पॉजिटिव है एक नेगेटिव है, तो ऑब्वियस नेगेटिव वाला जाएगा, ओके। सो ये आपका हो गया बेटा क्वेश्चन नंबर फोर्टी, है ना। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं हम लोग। फोर्टी वन देखो बेटा, consider the following plots the rate constant versus one upon T for the following different reactions, ठीक है। कोई रिएक्शंस होंगी है ना, जिसमें which of the following orders is correct for the activation energies, ठीक है भाई। चार डिफरेंट कोई रिएक्शंस हैं जिनके लिए हम लोगों को एक्टिवेशन एनर्जी आइडेंटिफाई करना है, उनका ऑर्डर आइडेंटिफाई करना है, ए बी सी डी ये चार कोई रिएक्शंस होंगी, ठीक है। अब देखो बेटा यहाँ पे एक्टिवेशन एनर्जी को जब हम लोग समझते हैं, यहाँ पे जो ग्राफ बना है वो log K versus one upon T का बना हुआ है, ठीक है। तो अगर log K versus one upon T का हम लोग एक्सप्रेशन देखें, क्लियर, तो क्या आएगा बेटा, log K is equal to what, Arrhenius equation से हम लोग निकालते हैं log A minus E A upon two point three zero three R T या, ठीक है। अब देखो यहाँ पे अगर हम देखें log K versus one upon T, ठीक है बेटा, log K versus one upon T का जो ग्राफ बनाएंगे हम लोग, तो log A से स्टार्टिंग हो रही है, है ना, नेगेटिव स्लोप के साथ ये जो है ग्राफ आएगा, ठीक है। ये आपका अगर थीटा है, ठीक है, तो स्लोप क्या होगी बेटा, स्लोप होगी माइनस ऑफ टेन थीटा, ठीक है, या हम लोग बोले यहाँ पे स्लोप अपने पास क्या है, minus of E A upon two point three zero three R, ठीक है। अच्छा, मतलब टेन थीटा जो है Is equal to क्या हो गया बेटा, E A upon two point three zero three R. नीचे का एक्सप्रेशन तो कांस्टेंट है, ठीक है, this is constant, clear. अब देखो बेटा यहाँ पे जो अपन लोगों को ग्राफ दे रखे हैं और उसमें एक्टिवेशन एनर्जी कंपेयर करना है। अगर थीटा बढ़ेगा, यहां से थीटा इंक्रीज होगा, क्लियर, स्लोप बढ़ेगी, तो क्या होगा बेटा यहाँ पे लाइन जितना टिल्ट होगी थीटा इस डायरेक्शन में, क्लियर, तो यहाँ पे थीटा बढ़ेगा तो यहाँ पे क्या होगा, टेन थीटा क्या होगा, इंक्रीज हो जाएगा, और टेन थीटा बढ़ेगा इसका मतलब एक्टिवेशन एनर्जी भी बढ़ेगी, ठीक है। अच्छा जी, तो चलो देखते हैं बेटा, <clears throat> एक्सप्लेनेशन तो समझ में आ गई होगी। सबसे ज्यादा अगर टिल्टेड लाइन है तो जरा ध्यान से देखो कौन सी है यहाँ पे बेटा, ए सबसे ए के ए और फिर सी, ठीक है। तो अगर सबसे ज्यादा थीटा की वैल्यू देखें तो theta for C will be is greater, ठीक है, आप देख सकते हो यहाँ पे, then theta of A, then theta of जो है डी, और सबसे कम थीटा किसके लिए, बी के लिए, ठीक है ना। बी तो ऑलमोस्ट हॉरिजॉन्टल टाइप का लग रहा है, क्लियर। तो जिसका थीटा ज्यादा होगा एग्जैक्टली टेन थीटा भी उसका ज्यादा होगा, क्लियर। तो यहाँ पे E C activation energy C के लिए ज्यादा होगी बेटा, फिर एक्टिवेशन एनर्जी ए के लिए ज्यादा होगी। ऑर्डर देख सकते हैं हम लोग, ठीक है, कौन सा ऑर्डर आएगा, एनी ऑप्शन। ई सी किस केस में ज्यादा है, ई सी सेकंड केस में ही अपन लोगों को ज्यादा दिख रहा है बेटा, okay, then E A, E D and E B, clear. So second option will be the correct one, okay. Now next question की तरफ आगे बढ़ते हैं बेटा, 42 है ना, क्वेश्चन नंबर 42। ये आसान क्वेश्चन था, क्लियर, बस एप्लीकेशन बदलते रहते हैं हर एग्जाम में, फॉर्मूला वही रहता है, बस उसको अलग तरीके से अप्लाई करना होता है, ठीक है। Now next देखो बेटा 42, for the following reactions A gives product 700 kelvin पे और A gives product in presence of catalyst 500 kelvin पे। वो कह रहे हैं it was found that activation energy is decreased by 30 kilojoule per mole in presence of the catalyst, ठीक है। तो कैटलिस्ट के प्रेजेंस में जो एक्टिवेशन एनर्जी है वो 30 किलोजूल पर मोल से डिक्रीज हो गई बेटा। If the rate remains unchanged, अगर यहाँ पे रेट दोनों का अनचेंज्ड है, activation energy for catalysed reaction, ठीक है, कैटलाइज्ड रिएक्शन के लिए एक्टिवेशन एनर्जी क्या होगी, assume pre exponential factor A is same, ठीक है भाई। तो चलो देखो बेटा, यहाँ पे बोला ये जा रहा है कि दोनों का रेट जो है, इसका रेट R1 और ये R2 दोनों ही बराबर हैं इसका, और प्री एक्सपोनेंशियल फैक्टर भी बराबर है, ठीक है। तो अगर मैं बोलूं यहाँ पे तो K1 equal to K two होना चाहिए, ठीक है। अच्छा जी, तो यहां से अपन लोग सॉल्व करते हैं बेटा, K1 equal to K two, ठीक है, और K1 equal to K two अपन ने लिखा, ठीक है, मतलब यहाँ पे A into E to the power minus E A one by R T is equal to what, यहां से आएगा A into E to the power R T one लिखेंगे बेटा यहाँ पे, minus E A in presence of catalyst upon R T two, ठीक है। अच्छा, या हम लोग बोले इसको ई ए टू बोल दो कैटलिस्ट की प्रेजेंस में, ठीक है बेटा। इसका मतलब क्या हुआ, इसका मतलब ये हुआ कि activation energy E A one upon R T one equal to क्या हुआ बेटा, एक्टिवेशन एनर्जी टू और आर टी टू, ये दोनों इक्वल होने चाहिए। ए ए तो सेम है, है ना। अच्छा, आर आर भी कैंसिल आउट हो जाएगा बेटा, तो यहां से क्या बचा देखो, ई ए जो भी एक्टिवेशन एनर्जी है डिवाइडेड बाई what, 700 kelvin, ठीक है। अच्छा, यहाँ पे क्या होगा बेटा, वो कह रहे हैं कि जो एक्टिवेशन एनर्जी है वो 30 किलो जूल से कम हो जाती है इन प्रेजेंस ऑफ कैटलिस्ट, तो E A minus thirty divided by what, यहाँ पे क्या आएगा 500 केल्विन, ठीक है। तो ये 500 हो गया, ठीक है, ये अपन लोग दो जीरो कैंसिल आउट कर दिए, ठीक है। यहां से क्या आएगा बेटा, E A upon E A minus thirty is equal to क्या आएगा, यहां से देखो, या E A is equal to क्या आएगा बेटा, seven upon five E A minus thirty, ठीक है। अच्छा, नाउ अब देखो बेटा यहाँ पे एक्टिवेशन एनर्जी अपन लोगों को आइडेंटिफाई करनी है, ठीक है भाई, क्लियर। सो देखो बेटा यहाँ पे क्या आएगा, E A is equal to what, यहां से कितना आ रहा है one point okay four E A minus thirty into one point four बेटा, ठीक है। अच्छा, अब यहां से क्या आएगा देखो, यहां से बचा आपका zero point four of E A is equal to what बेटा, इसको मल्टीप्लाई करोगे, ठीक है, फोर्टीन थ्री जा forty two, okay, E A is equal to कितना आएगा बेटा, forty two divided by four twenty divided by four, मतलब वन जीरो फाइव, ओके। ये वन जीरो फाइव किलो जूल क्या आया, एक्टिवेशन एनर्जी, ओके, 700 केल्विन पे। कैटलिस्ट की प्रेजेंस में उन्होंने पूछा है कि कैटलिस्ट की प्रेजेंस में एक्टिवेशन एनर्जी क्या होगी, तो E A minus thirty will be what equal to E A in presence of catalyst, ठीक है। तो ये कितना आएगा बेटा, देखो one zero five minus thirty is equal to कितना आ रहा है, 75 किलो जूल पर मोल। तो जरा देखते हैं कोई ऑप्शन है क्या अपने पास 75 किलो जूल पर मोल का, yes, okay, so option number 1 is the correct answer, okay, so 75 kilo joule per mole is the answer, okay. बढ़ते हैं आगे बेटा, नेक्स्ट।
A sample of milk splits, ठीक है भाई, after 60 minutes at 300 Kelvin and after 40 minutes at 400 Kelvin, ठीक है बेटा। देखो ध्यान से, यहाँ पे टेम्परेचर बढ़ा रहे हैं तो मिल्क जो है, आ, जो दूध है वो खराब हो जाता है। कब? 60 मिनट का समय लगता है जब 300 केल्विन मतलब 25 डिग्री के अराउंड हो या 27 डिग्री के अराउंड, ठीक है। और अगर हम लोग टेम्परेचर काफी हाई रखते हैं तो वो 40 मिनट में खराब हो जाता है, ठीक है। When the population of lactobacillus acidophilus, जो, अ, इसका जो बैक्टीरिया है बेटा जो इसको खराब करेगा, in it gets double, clear. तो ये जब दो गुना हो जाएगा संख्या में तो ये दूध खराब हो जाएगा, clear. Now activation energy in kilojoule for this process is closest, ठीक है भाई। अच्छा जी, अपन लोगों को कुछ डेटा दे रखा है बेटा यहाँ पे, L N two by three zero point four E to the power minus three four, है ना, तो कहीं ये यूज हो रहा होगा, क्लियर। तो अपन लोग जरा देखते हैं बेटा यहाँ पे, अपन लोगों को ये पता है बेटा कि L N of K two by K one is equal to what, क्या आएगा भाई, L N of K two by K one is equal to what, E A by R one by T one minus one by T two, ये बात पता है बेटा अपन को, ठीक है। अच्छा अब देखो बेटा L N K two by K one का मतलब यहाँ पे क्या है, रेट से, ठीक है, rate in presence of at temperature 300, मतलब यहाँ पे 300 केल्विन माइनस यहाँ पे क्या आएगा बेटा 400 केल्विन, ठीक है, और ये आपका activation energy divided by R, ठीक है। Now L N of K two by K one, L N of K two by K one, आप के टू और के वन को कैसे निकालें बेटा, ठीक है, 60 मिनट मतलब हम लोग ऐसा लिख सकते हैं बेटा कि जो रेट होगा R two by R one उसका ही ऑर्डर होगा, ठीक है, R two by R one. अब रेट का जो ऑर्डर होगा बेटा वो टाइम के रिवर्स में होता है, तो जितनी फास्ट रिएक्शन उतना कम टाइम, मतलब हम लोग इसको लिख सकते हैं T one upon T two, ठीक है। अच्छा अब T one upon T two क्या है बेटा, पहले जो हम लोग देखते हैं तो यहाँ पे टी वन कितना है, टी वन है 60 मिनट, ठीक है भाई, और ये कितना है बेटा, टी टू कितना है, टी टू है अपने पास फोर्टी मिनट्स, ठीक है, ऐसे लिखा जा सकता है बेटा, ओके। और पूछा हमसे जा रहा है क्या, एक्टिवेशन एनर्जी, तो एक्टिवेशन एनर्जी को जब हम लोग यहां से इवेल्युएट करेंगे कितना आएगा देखो। अच्छा हम लोगों को L N of ये आएगा आपका L N of three by two is equal to E A upon two point three zero three into hundred को बाहर निकाल लो बेटा, ठीक है, और यहाँ से क्या आएगा वन अपॉन ट्वेल्व, ठीक है। अच्छा जी, अब एक्टिवेशन एनर्जी कितनी आएगी बेटा यहाँ पे, देखो L N two by three अपन लोगों को पता है, तो यहाँ से जब एक्टिवेशन एनर्जी निकालोगे बेटा तो यहाँ से आप क्या करो 2.303, ये 2.303 क्यों आ गया, क्लियर, ये तो नहीं रहेगा बेटा यहाँ पे, 8.314, सॉरी 8.314 इंटू हंड्रेड, क्लियर। हाँ, तो अब ये क्या आएगा बेटा, एल एन जो है आपका कितना आएगा 8.314 इंटू ट्वेल्व इंटू हंड्रेड इंटू क्या आएगा बेटा L N of three by two, ठीक है। L N of three by two को अपन लोग सेपरेटली भी सॉल्व कर सकते हैं बेटा। L N of three by two आप ऐसे लिख सकते हो two point three zero three log three minus log two, okay. इसको सॉल्व करोगे तो बेटा two point three zero three into यहाँ से आएगा जीरो पॉइंट वन सेवन सेवन, ठीक है। जब इसकी वैल्यू पुट करोगे तो एक्टिवेशन एनर्जी जो निकल के आती है that comes out to be around 4.06 kilo joule per mole, ठीक है बेटा। इसको जब कैलकुलेट करोगे वैल्यू पुट करके तो एक्टिवेशन एनर्जी जो आएगी that comes out to be 4.06 kilo joule per mole, ठीक है। अच्छा, तो चलो <clears throat> ये बेटा अपन लोगों का 43 नंबर का क्वेश्चन हुआ, क्लियर। तो अपन देख सकते हैं बेटा Chemical Kinetics से बहुत ज्यादा टफ क्वेश्चन तो नहीं आए हैं, क्लियर। जो भी आए हैं सिंपल आर्हेनियस इक्वेशन पे बेस्ड या kinetics, first order kinetics, zero order kinetics पे आए हैं, ठीक है, या अपन लोग रेट लॉ एक्सप्रेशन के ऊपर, ये चार ही टॉपिक अपन लोग देखते हैं इसमें Chemical Kinetics में, क्लियर। सो ऐसी कोई डिफिकल्ट प्रॉब्लम्स, बहुत ज़्यादा हैवी हैवी प्रॉब्लम्स की प्रैक्टिस करने की जरूरत नहीं है। जो बेसिक फंडामेंटल्स हैं उनको क्लियर रखो आप Chemical Kinetics में, क्लियर, प्रॉब्लम्स हो जाएंगे बेटा, ठीक है। अच्छा, तो चलो आज जो है हम लोगों ने Chemical Kinetics का जो है समापन किया बेटा। नेक्स्ट यूनिट में हम लोग <clears throat> मिलेंगे जो हमारा चैप्टर है सॉलिड स्टेट और सरफेस केमिस्ट्री के डिस्कशन के साथ। आज का जो डिस्कशन है वो हमारा Chemical Kinetics यहाँ पे ओवर कर रहा हूँ, क्लियर। उसके साथ स्ट्रक्चर ऑफ एटम भी था जो मैंने दो पार्ट्स में डिस्कशन किया, पार्ट वन में Atomic Structure को कवर किया था और पार्ट टू में Chemical Kinetics को, है ना बेटा। चलो तो <clears throat> उम्मीद है आप लोग अच्छे से स्टडी कर रहे होंगे, रिवीजन कर रहे होंगे और ये वीडियोस आपके लिए बहुत हेल्पफुल रहेंगे। Okay, thank you, thank you very much.